असलाम उलाइकुम स्टूटेंट मैसल परवीन अख़र यूर कम्प्यूटर टीचर तुड़े माइ टॉपिक इस इंट्रोड़क्शन टू कम्प्यूटर स्टूडेंट्स डू यू सी कम्प्यूटर क्या आपने कम्प्यूटर देखा है ओके कोि深ी है जिस अपनी कमप्यूटर आप देखों अपने कम्प्यूटर और यह एक कम्प्यूटर है क कम्प्यूटर एक मशीन है , क्का हम मशीन चेहां क्योंकि यह MUNमेड है यह इनसानों ने बनाई हुई है कंप्यूटर हमारी day to day life में हमें work easy करने में help करता है computer हमारा work easy करता है कैसे computer पर हम बहुत सारे work करते हैं जैसे कि computer पर हम typing कर सकते हैं drawing कर सकते हैं calculations कर सकते हैं जिन कामों को हमें अपने हाथ से करने में बहुत जादा time लगता है computer उन्हें कुछी second में complete कर देता है without any mistake computer एक non living thing है non living thing को हम man made thing भी कहते हैं जो कि इनसान ने बनाई हुई होती है दो तरीके की चीज़े होती है natural things and man made things natural things वो चीज़े होती है जो के nature के थुरू हमें मिलती है जो के by God बनाई जाती है जिने खुदा ने बनाया हुआ होता है और man made वो चीज़े होती है जो इनसान के जरीए बनाई जाती है अब natural things और man made things बहुत सारी है हमारे around अगर हम देखे हमारे घर में हमारे आस पास कितनी सारी ऐसी चीज़े हमें मिलेंगी जो के natural होती है और कुछ man made होती है हमें इन में difference करना आना चाहिए जैसे के man made things कौन कौन सी होती है हमारे घर में कितनी सारी चीज़े है machines है जैसे के fan है, tv है, fridge है ये सारी चीज़े man made things है और natural things, natural things कितनी सारी है जैसे के clouds है, mountain है, trees है, flowers है, birds है, animals है, water है, ये सारी चीज़े क्या है ये natural things है, ये हमें God gifted है, God की तरफ से मिली होई है, इसे इनसान नहीं बना सकता ठीक है, आपका homework ये है कि आपको काफी सारी pictures मुझे collect करके बेजनी है difference करना है man made things में और natural things में, मतलब कुछ pictures आपको मुझे भेजनी है natural things की, जो आपके around है, जो आप अपने आसपास देख सकते हो और कुछ pictures आपको मुझे भेजनी है man made things की, जो के इनसानों ने बनाई हुई है ठीक है, ये आपका homework है, जो आपको मुझे घर से करके भेजना है